नमस्कार दोस्तों, मेरी YouTube channel doctor Shashikant homeopathic में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे obesity यानी कि मोटापे के बारे में। अपने मोटापे को कैसे कम करें, अपने वजन को कैसे कम करें और जो obesity है क्या ऐसे इफ़ेक्टिव मेडिसिन है कि जो आपके मोटापे को, आपके obesity को समाप्त करेगा, और क्या अपने रूटीन में खाने पीने में क्या चेंजिंग करें कि जिसके वजह से आपका जो मोटापा है वो तेज़ी से कम हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे obesity. क्या obesity से कोई प्रॉब्लम हो सकता है? जी, यदि obesity यदि लंबे समय से आपको रहता है तो सबसे पहला कि आप खुद अपने कार्यों को अच्छे से नहीं कर पाते हैं, अपने अच्छे, अपने बॉडी को अच्छा फील नहीं कर सकते हैं। वैसे लगता है कि मानो कितना भारीपन हुआ हो, कोई कार्य नहीं कर सकते हैं। यदि कोई कार्य करते हैं तो आ, आपका सांस फूलने लगता है, उस कार्य को करने में अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं, तो जिसके कारण आप उस कार्य को कर नहीं पाते हैं। अब हम बात करेंगे obesity के कारण आपको कौन-कौन से प्रॉब्लम देखने को मिल सकते हैं। आपको obesity का जब प्रॉब्लम हो स-, हो जाता है तो obesity के कारण आपको बहुत सारे ऐसे बीमारियां हैं जो बिन बुलाए आने शुरू हो जाते हैं। सबसे पहला, आपको गैस का प्रॉब्लम होना शुरू हो जाएगा। यदि आप मोटापे से परेशान हैं तो आपको कब्जियत हो सकते हैं, गैस में प्रॉब्लम हो सकते हैं, गैस का सामना करना पड़ सकता है आपको, और साथ में आपको अच्छे नींद नहीं आएंगे। ये तो रहे कुछ साधारण बीमारियां, लेकिन यदि यही मोटापा यदि लंबे समय तक रहता है तो गंभीर से गंभीर बीमारियां देखने को मिल सकता है। जैसे यदि आप मोटापे से लंबे समय से परेशान हैं तो आपको शुगर लेवल यानी कि आपको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम हो सकता है। उसके बाद यदि डायबिटीज़ यदि रहता है तो ये दोनों मित्र ये बिन बुलाए आपको हाई ब्लड प्रेशर यानी कि जो ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है वो बिन बुलाए आ जाएगा। ये दोनों मित्र हैं एक साथ। जब शुगर जहाँ पहुँचा वहाँ पीछे पीछे उसका जो मित्र है हाई ब्लड प्रेशर यानी कि ब्लड प्रेशर वो आने शुरू हो जाते हैं। इसके साथ ही यदि आप मोटापे से और लंबे समय से परेशान रहते हैं तो आपको थायराइड भी हो सकता है। इसके साथ ही आपको स्ट्रेस, स्ट्रोक, गंभीर से गंभीर बीमारियों को देखने को आपको मिल सकता है। तो ये रहे मोटापा यानी कि मोटापे के कारण यदि आप अपने मोटापे को कम करते हैं तो आप इन बीमारियों से दूरी मिल सकता है। लेकिन यदि आप मोटापे से लंबे समय से परेशान रहते हैं और आप अपने मोटापे को लेकर के सतर्क नहीं रहते हैं तो आपको गंभीर से गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। तो चलिए अब हम बात करेंगे ऐसे homeopathicmedicine के बारे में जो आपके मोटापे को, आपके obesity को कम करेगा। जो सबसे इफेक्टिव और सबसे जो गोल्डन मेडिसिन है, मैं आपको यहाँ पर दो कंपोजिशन यानी कि दो मेडिसिन का नाम बताऊंगा, जिसे आप दोनों मदर टिंचर इसे इक्वल क्वांटिटी में मिला करके पंद्रह बूंद, पंद्रह से बीस बूंद आधे कप पानी के साथ सुबह दोपहर शाम तीन टाइम ले सकते हैं। तो उस मेडिसिन का नाम है फ्यूकस वर्सिकोलर क्यू और फाइटोलक्का बेरी। इस दोनों का मदर टिंचर मिला करके आप बीस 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 आधे कप पानी के साथ सुबह दोपहर शाम तीन टाइम लें। और साथ में इसके आप कैलकेरिया कार्ब थर्टी चार बूंद सुबह दोपहर शाम तीन टाइम लें, आपको बहुत अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। आप देखेंगे कि आपका जो वजन है, आपको जो किसी हल्के कार्य को भी नहीं कर पाते थे, तो इस एक महीने मेडिसिन लेने के बाद आप किसी हल्के कार्य को भी करने शुरू कर देंगे। साथ ही एक मेडिसिन आप और ले सकते हैं जिसका नाम है गैरसीनिया गैम्बोजिया। ये भार्गवा कंपनी की है। इसे आप बीस बूंद आधे कप गुनगुने पानी के साथ, जैसे आप चाय पीते हैं सीप सीप करके, वैसे इसको पीना है। इसके बहुत अच्छे रिस्पांस हैं। मैं अपने ओपीडी में से यूज करता हूँ। इसे अपने मोटापेकोकमकरनेकेतरीके, अपने बीमारियों को दूर करने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आप खाने पीने में परहेज अवश्य करें, अन्यथा जो भी मैंने ये दवा बताया है आपको ये कोई भी दवा अच्छा रिस्पांस नहीं दे पाएगा। तो अब हम बात करते हैं खाने पीने का, यानी कि सबसे पहले यदि आप चावल ज़्यादा खाते हैं या खाती हैं तो चावल को आप बिल्कुल कम कर दें, क्योंकि यदि आप चावल खाएंगे तो उसके कारण भी आपका obesity वो घटेगा नहीं, वो बढ़ता ही जाएगा। तो जो सबसे पहला है वो आप चावल को कम कर दें। जो दूसरा है आप स्वीट यानी कि मिठाई, जो मीठा सामान है, यानी कि हम बात कर लें आ, शुगर, जो चीनी वाले सामग्री है, आपको उसको बिल्कुल भी नहीं खाने हैं। आप हल्का सा खा सकते हैं। चीनी की मात्रा बहुत ही कम प्रयोग करें। जो इसका तीसरा है वो है कि आप ऑयली सामानों का सेवन बिल्कुल से बिल्कुल कम करें, यानी कि इसमें आपका फास्ट फूड हो गया, तेल हो गया, रिफाइन हो गया, तो इस तरह के जो भी ऑयली फूड हैं, ऑयली सामान है, आप इसको बिल्कुल अवॉइड करें।
तो ये रहे कुछ आपको जो खाने पीने में परहेज करना है। आप परहेज करेंगे तभी आपको ये सारी दवाइयाँ सूट करेंगी, आपको अच्छे रिस्पांस देंगे। अन्यथा ये जो मैंने दवा बताया है, आप कोई भी दवा खा लीजिए, एलोपैथी की खा लीजिए, homeopathy की खा लीजिए, आयुर्वेदिक खा लीजिए, किसी भी तरह के आप अन्य पैथियों की दवाइयाँ खाते हैं, लेकिन आपको रिस्पांस बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपने परहेज नहीं किया। जब तक आप परहेज नहीं करेंगे आपको जो मोटापा है, obesity है, वो कम नहीं होगा। हम आशा करते हैं कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अधिक से अधिक शेयर करें। यदि आप हमसे ऑनलाइन कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे दिए गए नंबर पर ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं और अपने क्वेरी को किसी तरह का या किसी तरह का क्वेश्चन हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।